सदियों पहले एक जंगल में मही नाम की एक चील रहा करती थी वो चील बहुत ही बलवान थी और बहुत ही खतरनाग भी हर दिन किसी न किसी पक्षी के पीछे लग जाती उनका शिकार कर खूब मजे कर उन्हें खा लिया करती थी जिस जंगल में ऐसी खतरनाग चील रहा करती थी वहाँ पर रहने वाली बाकी पक्षियां जैसे तूनी चिडिया, लूसी कबुतर, छोटु तोटी और चीचुकवी अपनी जान हतेली पे लिए बल-बल डर-डर कर जिया करते थे एक दिन सारी पक्षियां तूनी चिडिया के घांसले के पास इखते हुए दोस्तों, दिन बदिन दुष्ट मही चिल की अराजकता बढ़ती जा रही है, बलकि कम नहीं हो रहा, मैं इसका पूरी तरह से विरोध करती हूँ पर तूनी चिडिया, हम इसके लिए कर भी क्या सकते हैं? अगर किसी के पास कोई अच्छा सा उपाय हो, तो हम उस मही चिल को सबक सिखा सकते हैं हाँ, पर हम इतना जोखिम नहीं उठा सकते, उसे सबक सिखाने के चकर में, अगर हमसे थोड़ी भी चूख हो गई, तो हम सब बे मौत मारे जाएंगे वो हम सब को एक एक कर, शिकार कर मार खा जाएगी, सोच लेना यूँ चीचू की कही बात पर सभी सोचने लगे, सभी को उसकी बात भी उतनी ही सच लगी फिर सभी पक्षियों ने मिलकर फैसला किया कि वे सभी एक बार मही चिल से आमने सामने बात करेंगे उन सभी ने अपना प्रतिनी धित्व करने के लिए चीचु कवी को उसके पास भेजा फिर सभी पक्षियां एक पेड के पास इखटी हुई जहाँ पर मही चील उनसे मिलने आई तुम हमारे बुलाने से यहां पर आई इसका बहुत धन्यवाद पहले बताओ बात क्या है डरेसल आप हर दिन किसी पक्षि का शिकार कर अपना पेड भरती है वैसे इस बात में कोई दो राह नहीं कि आप ऐसा अपना पेड भरने के लिए करती है पर जरूरत से जादा पक्षियों का शिकार करना हमें सही नहीं लगता अगर आप हमारी बात माने तो हम सब आपस में मिलकर ही चिठी डालकर देख लेंगे चिठी में जिस पक्षि का भी नाम होगा वो खुद आपके पास चल कर आएगा आपका आहार बनने के लिए चीचु की बात सुनकर मही चिलने मन ही मन सोचा कि अगर जंगल की पक्षियां खुद चल कर मेरे पास आकर मेरा शिकार बनना चाहती है तो अच्छा ही है उसे मेहनत करनी नहीं पड़ेगी इसलिए मही चिलने चीचु कवी की कही बात मान ली सभी पक्षियां ये जानकर बहुत खुश हो गई जिस पक्षि को मेरे पास आना है वो अगर नहीं पहुचा तो उसके बाद का अंजाम जितना बुरा होगा तुम में से कोई उसका अंदाजा भी नहीं लगा पाएगा मही चिल ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई पक्षि आपके पास ना आए तुम इसकी चिंता मत करो, इसमें कोई बदलाव नहीं आएगा आ जाओगे तो तुम्हारा भला होगा, नहीं आओगे तो तुम्हारे लिए बहुत बुरा यूँ चील के धमकाने पर तुनी चिरिया, लूसी कबुतर, ठीचु कवी और छोटु तोती अपने अपने घर घबराती हुई वापस लोटी वो राद बीट गई अगले ही दिन से वादे के मुताबिक जिस भी पक्षी का नाम आया करता वे एक एकर अपने दिल पर पत्थर रग, दुखी मन से, बाकी पक्षियों को इसकी कोई तकलीफ ना हो, इसलिए मही ठील का शिकार बनने उन्हें भेश दिया करते और जैसे सोचा था, एक एकर सभी पक्षियों की बली चड़ने लगी फिर कुछ दिनों बाद तूनी चड़िया की बारी आई, जैसे ही ये बात पता चली तूनी के चूजे ये तूनी के बच्चे उसे देख कर रोने लगे, तूनी के घौसले के पास आये बागी पक्षियों को भी तूनी के बच्चों को रोता हुआ देख बहुत बुरा लग रहा था उन सभी को भी रोना आ रहा था पर किसी के हाथ में कुछ भी नहीं था उन सभी को एक एकर इस तोर से गुजरना ही था मां, तुम यही पर गौजले में रहो मेरे बाई बेनों के साथ मही का शिकार बनने के लिए मैं चली जाती हूं मां अभी तक तुम्हारी हदिया कोमल है, मस्बूत नहीं हुई, तुम्हारे शरीर में मास भी नहीं भरा, तुमने अभी दुनिया भी नहीं देखी, इतनी छोटी उमर में, तुम्हें चील का शिकार बनने के लिए महला मैं कैसे बेजू? ये कहकर तुनी चीरिया अपने बच्चों को गले लगा कर रोने लगी, पर निस सहाय होकर दिल पर पत्थर रखकर तुनी ने अपने बागी दो बच्चों की देख भाल करने के लिए अपनी बड़ी बेदी को ही मही का शिकार बनने के लिए भेज दिया, तुनी चीरिया की ब वो उसके पास आये और बोले तुम तूनी चिडिया की बेटी हो ना? हाँ स्वामी जी हाँ तो फिर तुम यहां बैटकर क्यों रो रही हो? नहीं स्वामी जी दरसल वो मही चिल यो उस चूजे ने स्वामी जी को मही की सारी बात बताई क्यों कहा? मही चिल अभी तक बदली नहीं? मेरी एक बात सुनो मैं तुमें एक द्रव्य दूँगा उसे अगर तुम मही को किसी तरह पिला पाओगी तो मही चिल का हमेशा के लिए नाश हो जाएगा अच्छा तब बताईए ना स्वामी जी वो औशदी मुझे कहा मिलेगी? मैं जाकर ले आओंगी तो ध्यान से सुनो इस जंगल के पश्चिम और पर अनन्नास का एक पेड है तुम उस भल का जूस बनागर अगर मही चिल को पिला दो तो मही चिल से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा नन्नी चूजी ने सुआमी जी को धन्यवाद कहा अनननस का पेड ढूंडा और उसका जूस बना लिया जूस लेकर वो मही चिल के पास गई क्या है ये? दरसल हम खाने से पहले इसे पीते हैं तो मैं आपके लिए भी लेकर आई मही चिल एक पल के लिए भी बिना कुछ सोचे जूस पी गई और क्या था? पल भर में ही उसने खून की उल्टिया की और मर गई तूनी चिरिया की नन्ही चूजी वापस उड़कर अपनी मा के पास आई जंगल में जितनी पक्षियां बची थी उन्हें चूजे ने सारी बात बताई सभी पक्षियां निश्चिन्थो कर उस जंगल में जीने लगी बहुत समय पहले एक जंगल में तरह तरह की पक्षियां रहा करती थी उसी जंगल में तूनी चिरिया भी रहा करती थी तूनी के दो चूजे थे पर तूनी बेचारी जितनी भी कोशिश कर लेती अपने दोनों चूजों को पेड़ भर खाना नहीं दे पाती थी उसी जंगल में लूसी कबुतर भी रहा करती थी तूनी चुडिया और लूसी कबुतर बहुत अच्छी सहे लिया थी जब तूनी कबुतर अपने चूजों को पेड़ भर खाना नहीं दे पाती थी तब लूसी कबुतर उन्हें दाना दे कर मदद किया करती थी तब तूनी चुडिया कहती कबुतर ना जाने में तुमारा एहसान कैसे चुका पाऊंगी पर अगर तुम मेरी मदद न करती तो ना जाने मैं अपने बच्चों की देख्बाल कर भी पातीया नहीं इतनी भी बड़ी बड़ी बाते क्यों कर रही हो इन छोटी मोटी सहायताओं से मैं इतनी बड़ी भी नहीं बन जाती इन अकाल परिस्थितियों में मैं चाहिए जितनी भी कोशिश कर लू मैं बोजन का बंदोपस्त नहीं कर पा रही मैं शहर ही चली जाओं मा जैसी इस जंगल को छोड़कर तुम शहर जाने की सोच रही हो वहाँ दाना मिलना तो दूर की बात तुम दर दर भटक कर घबराती सहमती हुई ही अपने सिंदगी काटोगी और तो और वहाँ पर मन शरहते हैं वो गिर्गिट से भी जादा तेजी से अपने रंग बदलते हैं पहले तो प्यार से दाने डाल कर हमें अपनी और मोह लेते हैं फिर हमी को पिंजरे में बंद कर आनंद का अनुभव करते हैं तुम्हारी तरह चार दानों की आस में जंगल छोड़कर शहर गए अपने कई डोस्त उनकी जाल में फसकर अपश्टा रहे हैं यहां हमें आहर नहीं मिल रहा और शहर में जाकर हम बस नहीं सकते फिर ऐसे में हमारा क्या होगा दोस्त मैं सोच रही थी कि अंगुर का कारोबार शुरू कर लूँ अगर तुम उसमें मेरी मदद करोगी तो बहुत अच्छा होगा आहां क्यों नहीं मैं जरूर करूंगी फिर दोनों सहेलियों ने मिल कर कहीं से अंगुर के बीज खटे किये जमीन की जुताईकर उन बीजों को उनमें बो दिया पर उसी जंगल में चीचु नाम एक चोड़नी कवी रहा करती थी वो हर समय सभी को धोका देकर उनकी चीजे चुराने का ही काम करती थी हर दिन रात में कवी उनके जमीन पर जाती और उनके बोय हुए बीजों को खुदाईकर खा जाया करती तुनी चिरिया और लूसी कबुतर बड़ी आज से अपनी जमीन पर जाकर ये देखा करते कि उनकी बीज अब अंकुरित हुई होगी पर जैसे ही उन दोनों ने ये देखा कि जमीन को खोद कर किसी ने बीजों को खा लिया है वे दोनों बहुत दुखी हुई तब तुनी ने कहा हम दोनों ने इतनी महनत कर बीजों को बोया और ना जाने कोई उसे खा गया चिंता मत करो दोस्त हम फिर से कोशिश करेंगे हमने चुगने के लिए कुछ बीजों को ऐसे ही रखा था न हम भले ही भूके रहें पर हम बीजों को बो कर ही रहेंगे इस तरह उन दोनों ने चुगने के लिए जो बीच रखे थे उन्हें भी बो दिया पर उस दिन भी के मुखिया मही चील के पास गए और उन्हें अपनी सारी बाद बताई उनकी सारी बात जानने के बाद मही चील को पता चल ही गया कि ये सब आखिर किस ने किया था मैं जान गया हूँ कि तुम्हारे बीजों को कौन खा रहा है मैं जैसा कहता हूँ वैसा ही करो फिर मही चिलने उन दोनों को एक कुपाई सुझाया और उनके पास रहे कुछ अंगूर के बीजों को उन दोनों को दे दिया वो साधारन नहीं बलकी मायावी बीश थे वो जमीन में नहीं बलकी आसमान में उगने वाले थे मही चिलने अपने कंधे पर लूसी कबुतर और तूनी चिरिया को बिठाया और बहुत उन्चाई तक उन्हें उड़ा कर ले गया वहाँ पहुंचकर बादलों में उन्होंने बीजों को बोए बीजों को बोने के एक दिन बाद ही वहाँ पर अंगूर के बगीचे उग गए चीचु कवी नीचे से ये सब देख रही थी और उसने ठान लिया था कि चाहे जो भी हो जाए वो वहाँ तक उड़ कर जाएगी कुछ अंगूरों को खाएगी और बागी सारे बरबाद कर रख देगी पर चीचु कवा जितना भी उपर उड़ने की कोशिश करती वो ठक जाया करती वापस गिरकर उसे चोटे ही लगी देखा दोस्तों वो अच्छे से जानती थी कि जितनी उन्चाई पर चील उड़ पाता है उतना वो नहीं उड़ पाएगी फिर भी अपने लालच को पूरा करने के लिए उसने उड़ने की कोशिश की और खुदी को चोट लगवाली अब तुम दोनों को घबरानी की कोई जरूरत नहीं तुम दोनों इन अंगुरों को बेच कर अपना गुजारा अच्छे से कर पाओगे इस तरह बादुलों में उगाए अंगुरों को बेच कर लूसी कबुतर और तुनी चिडिया सुखी जीवन जीने लगी